इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे curl and divergence of magnetic field. तो हम सबसे पहले मैग्नेटिक फील्ड की कर्ल कितनी होती है उसे देखेंगे, उसके लिए एक्सप्रेशन फाइंड करेंगे। तो हम यहाँ कोई नया डेरिवेशन नहीं करेंगे, जो एग्जिस्टिंग आपका एम्पियर्स लॉ है जो इंटीग्रल फॉर्म में है उसको हम डिफरेंशियल फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। तो हम वही आपको क्या मिलेगा, कर्ल ऑफ मैग्नेटिक फील्ड या कर्ल ऑफ बी मिलेगा आपको। इसके बाद हम मैग्नेटिक फील्ड की डाइवर्जेंस निकालेंगे। तो डाइवर्जेंस के लिए एक्सप्रेशन फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे, जब गॉस लॉ हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक में लगाया था वही गॉस लॉ को हम मैग्नेटोस्टैटिक्स में लगाएंगे और देखेंगे कि चूंकि मैग्नेटिक मोनोपोल एग्जिस्ट नहीं करते तो इस वजह से यहाँ इसकी जो वैल्यू होगी डाइवर्जेंस की वो ज़ीरो आने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम जो बी है उसकी कर्ल निकालेंगे। तो हमारा टास्क है ये, इसको हम शुरू करेंगे क्या, एम्पियर्स लॉ से। तो एम्पियर्स लॉ क्या था कि line integral of magnetic field, line integral of magnetic field around closed path equal to mu naught time into I enclosed. तो लाइन इंटीग्रल कितना होगा, ये होगा बी डॉट डी एल, इसका क्लोज्ड पाथ के long integral equal to mu naught, अगर करंट एनक्लोज्ड कितना है आई है, तो ये इस तरीके से हो जाएगा। तो यहाँ देखिए करंट एनक्लोज्ड आई है, तो I current को हम किस में कर सकते हैं, करंट डेंसिटी में कन्वर्ट कर सकते हैं। करंट को हम किस में कन्वर्ट कर सकते हैं, current can be written in terms of current density. ये क्या है, जे, जो कि वेक्टर क्वांटिटी है। तो आई को हम इस ढंग से कर सकते हैं कि उस सरफेस के अलोंग जो जे है उसका इंटीग्रेशन ये क्या हो जाएगा आपका जे डॉट डी एस, ये करंट की वैल्यू हो जाएगी। तो करंट का एक्सप्रेशन हम इस ढंग से लिख सकते हैं। यहाँ देखिए बी, बी को हम क्या कर सकते हैं, बी एक्चुअली लाइन इंटीग्रल है। यहाँ जो राइट साइड है इस समय सरफेस इंटीग्रल आ जाएगा, तो लेफ्ट साइड को भी हम सरफेस इंटीग्रल में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये line integral can be converted to surface integral by Stokes theorem.
तो स्टोक्स थ्योरम क्या है कि हमारे पास अगर कोई वेक्टर ए है, इसका किसी पाथ के अलोंग लाइन इंटीग्रल, जो क्लोज पाथ है उसके अलोंग लाइन इंटीग्रल क्या होगा, उसे हम सरफेस इंटीग्रल में कन्वर्ट कर सकते हैं। जो ये लाइन इंटीग्रल हम किसी पाथ के अलोंग निकाल रहे हैं, ये किसी सरफेस का एज या किनारा हो सकता है। तो किसी सरफेस का जो एज होगा उस सरफेस के अलोंग अगर इंटीग्रल ले सकते हैं हम, तो उसे हम सरफेस इंटीग्रल में कन्वर्ट कर सकते हैं। बट हमें जो का ए है उसकी जगह क्या रखना होगा, कर्ल ऑफ ए रखना होगा, डॉट डी एस। तो इसे हम यहाँ बी के टर्म में लिख सकते हैं। इसका मतलब ये हो जाता है कितना, integration of B dot D L equal to कितना हुआ, surface integral curl of B dot D S. अब देखिए यहाँ पर आगे जो हमारा बी डॉट डी एल है ये आगे है, म्यू नॉट आई है ये आगे है। तो हम क्या करेंगे, इसे यहाँ इन दोनों को, इसे कह सकते हैं वन, इसे कह सकते हैं टू, इन दोनों को एम्पियर्स लॉ में सब्सटीट्यूट कर देंगे। तो एम्पियर लॉ में सब्सटीट्यूट करने पर सब्सटीट्यूटिंग इन एम्पियर्स लॉ कितना हुआ, बी डॉट डी एल की जगह कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका surface integral curl of B dot D S equal to कितना हुआ, ये हुआ म्यू नॉट और I N close की जगह कितना था, ये हमने करंट डेंसिटी बना ली थी जे डॉट डी एस। तो इन सबको एक तरफ ले आते हैं। तो एक तरफ लाने पर कितना हुआ, curl of B minus mu naught J और इसका डॉट प्रोडक्ट कितना है डी एस। इन सब का surface integral S equal to zero है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ इसका सरफेस इंटीग्रल ज़ीरो है, तो अब डिपेंड करेगा कि सरफेस कैसी है। क्योंकि सरफेस कोई भी ले सकते हैं आप, तो आप अपने हिसाब से सरफेस को चूज कर सकते हैं। तो आप कह सकते हैं एज सरफेस इज आर्बिट्रेरी, तो ये इंटीग्रेंड जो होगा, जो अंदर वाला है यही जीरो होगा। इसका मतलब curl of B minus mu naught J equal to zero, या कह सकते हैं curl of B equal to mu naught J. तो ये एक्चुअली क्या हुआ, ये डिफरेंशियल फॉर्म आ गई, या हम कह सकते हैं कर्ल ऑफ बी की वैल्यू है। तो ये एक्चुअली क्या है, differential form of Ampere's law या कर्ल ऑफ बी की वैल्यू आ जाती है। अब क्या करते हैं, डाइवर्जेंस ऑफ बी निकालते हैं। अब दूसरा पार्ट करते हैं इसका, डाइवर्जेंस ऑफ बी वेक्टर की डाइवर्जेंस। तो यहाँ हम गॉस लॉ लिखते हैं, थोड़ा समझने के लिए इलेक्ट्रोस्टैटिक वाला गॉस लॉ लिखते हैं, क्या था, तो ये इलेक्ट्रोस्टैटिक में हो जाएगा, इसे लिख लेते हैं कि flux of electric field about close surface equal to one upon epsilon naught into charge enclosed. तो जो प्लस चार्ज था और माइनस चार्ज था उन सब का इंडिविजुअल करने के बाद वेक्टर सम, मतलब इन्हें क्या कहते हैं, ये मोनोपोल कहे जाएँगे। और अगर कहीं पर प्लस माइनस चार्ज बराबर बराबर है तो उसे हम कहेंगे डाइपोल। तो चूंकि इलेक्ट्रोस्टैटिक में ये प्लस और माइनस चार्ज इंडिविजुअली एग्जिस्ट कर रहे थे तो हम कह रहे थे कि मोनोपोल एग्जिस्ट करते हैं और उन सबका एल्जेब्रिक सम लेते थे। बट अगर हम इसी चीज़ को इलेक्ट्रोस्टैटिक वाले इस लॉ को अगर हम मैग्नेटोस्टैटिक्स में लिखें, मतलब flux of magnetic field about closed surface equal to some constant, वो अलग हो सकता है मैग्नेटिज्म में, in multiplied by magnetic monopole enclosed. चूँकि मैग्नेटिक मोनोपोल एग्जिस्ट ही नहीं करते तो इसका मतलब ये कितना हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, और कांस्टेंट से मल्टीप्लाई होने के बाद ज़ीरो हो जाएगा। तो राइट हैंड साइड आपकी कितनी हो जाएगी, ये ज़ीरो हो जाएगी। और लेफ्ट साइड क्या है, लेफ्ट साइड आपके पास है कि फ्लक्स ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, इसका मतलब ये सरफेस इंटीग्रल होगा किसका, B dot D S equal to कितना हो जाएगा, यहाँ ज़ीरो हो जाएगा, और ये क्लोज्ड सरफेस होगी। अब हम क्या करेंगे, इस सरफेस इंटीग्रल को हम कन्वर्ट करेंगे किसमें, वॉल्यूम इंटीग्रल में। तो surface integral can be converted into two volume integral by Gauss, Gauss divergence theorem. तो गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम क्या है कि हमारे पास अगर एक वेक्टर ए है और उसका हमने सरफेस इंटीग्रल लिया हुआ है और सरफेस वो क्लोज्ड है तो उसको हम वॉल्यूम इंटीग्रल में कन्वर्ट कर सकते हैं यहाँ पर। और वॉल्यूम के इंटीग्रल में जब कन्वर्ट करेंगे तो ए का हमें क्या लेना होगा, डाइवर्जेंस लेना होगा, यानी कि divergence of A into D V. तो इस तरीके से हम कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ A vector actually B vector है तो इसे बी वेक्टर के टर्म्स में इसे लिख देते हैं। तो कितना हो गया ये, ये हो जाएगा कितना, integration of B dot D S along close surface, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा वॉल्यूम इंटीग्रल ऑफ कितना, divergence of B D V. इस वाले जो एक्सप्रेशन है इसको हम यहाँ सब्सटीट्यूट कर देंगे तो कितना आ जाएगा, तो यहाँ सब्सटीट्यूट करने पर ये right hand side equal to zero है, तो ये आ जाती है कि volume integral of divergence of B D V equal to zero. अब यहाँ पर वॉल्यूम क्या है, जो भी सरफेस थी हमारी आर्बिट्रेरी थी, इसका मतलब वॉल्यूम कैसा आर्बिट्रेरी है। अब यहाँ वॉल्यूम इज आर्बिट्रेरी, इसका मतलब divergence of B equal to कितना है, ज़ीरो है। तो ये एक्चुअली क्या हुआ, डाइवर्जेंस की वैल्यू है। इसका मतलब मैग्नेटिक फील्ड की डाइवर्जेंस हमेशा कितनी होगी, ज़ीरो होगी। तो ये क्या है, differential form of Gauss law in magnetostatics, ये कह सकते हैं ये डाइवर्जेंस ऑफ बी की वैल्यू। तो इस तरीके से हमने कर्ल ऑफ बी की वैल्यू भी निकाल दी और डाइवर्जेंस ऑफ बी की वैल्यू भी निकाल दी है। Thank you.